हेलो, जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं चैतन्य कुमार JHARKHAND IQ में फिर से स्वागत करता हूं। देखिए, JSSC द्वारा झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा एक नई वैकेंसी निकल के आई है। जो यहाँ दो तरह के वैकेंसी है, एक जिसका पद 986 पद के लिए निकाला गया है और एक 5 पद के निकाला गया है। तो देखेंगे इस वीडियो में कि क्या ये दोनों पद के लिए अलग अलग योग्यताएं और अलग अलग फ़ी या अलग अलग एग्ज़ाम लिए जाएंगे, क्या है इसके बारे में इस वीडियो में पूरे जानकारी प्राप्त करेंगे। और संबंधित ये वीडियो जो हो, ये जो वैकेंसी है वो कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित, कंप्यूटर टंकन, हिंदी टंकन वगैरह से संबंधित है। तो इसमें विशेष जानेंगे कि टंकन से संबंधित किस तरह का टंकन जो फॉर्मेट है वो यूज किया जाएगा, टंकन की जांच एबिलिटी क्या है, ठीक है, विशेष इसमें जानकारी प्राप्त करेंगे। बने रहिएगा इस वीडियो में। तो दोस्तों, यदि ये चैनल आपको मददगार, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे और शेयर करेंगे दोस्तों के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये विज्ञापन संख्या सबसे पहले खोल लेते हैं 07/2022, जो ये 2022 की ये 7वें नंबर की वैकेंसी है और जो इंटरमीडिएट योग्यता आधार पर यह वैकेंसी निकाली गई है। इंटरमीडिएट कैंडिडेट भी यहाँ पे फिल कर पाएंगे। और ये कंप्यूटर ज्ञान और कंप्यूटर टंकन से संबंधित, मतलब टायपिंग पोस्ट से संबंधित है। कुछ लोग इसे टायपिंग टंकन संबंधित से कुछ लोग ऐड कर रहे हैं, जो पंचायत सचिव की वैकेंसी है उससे संबंधित की पंचायत सचिव की वैकेंसी रद्द कर दिया गया है और फिर इसे रेगुलेट करके इसे निकाला गया, बैकलॉग करके इसे निकाला गया है, ठीक है। तो ये जो जानकारियाँ हैं वो दूर रखें, क्योंकि ये एक अलग वैकेंसी है, पंचायत सचिव की अलग वैकेंसी थी, ठीक है। तो वो वैकेंसी का इसे अटैच ना करें। अब बात कर लेते हैं कि ये वैकेंसी का जो स्टार्ट होगा फॉर्म फिल, उसका कुछ चार्ज रखा गया है, जो 100 रुपये का फॉर्म फिल का चार्ज रखा गया है, जो जनरल और OBC 1, OBC 2 category के लिए है, जबकि ST SC जो आरक्षित कैटेगरी के छात्र हैं उन लोगों के लिए, छात्र छात्राएं जो हैं उन लोगों के लिए 50 रुपीज़ यहाँ पे पे करने होंगे। उसके बाद जानकारी प्राप्त करते हैं कि इसका जो वैकेंसी है, जैसे दो प्रकार के हमने बताया कि एक 07/2022 एक वैकेंसी है और एक 08/2022, दो वैकेंसी, यहाँ दो तरह की वैकेंसी निकाली गई। तो दोनों वैकेंसी में से 07/2022 की जो वैकेंसी है, जिसको अभी हमने ब्राउचर जो खोल रखी है उसमें 986 पद है, ठीक है, 986 पद है। और जो 08/2022 वैकेंसी है इसमें टोटल 5 ही पद है। तो ये दोनों पद को मिला करके यहाँ पे देख गया है विज्ञापन संख्या 07/2022 और 08/2022, ये दोनों वैकेंसी का जो अर्हता है, योग्यता है, उसका सेम ही रखा जाएगा और आवेदन भी आप एक ही डेट के आधार पे करेंगे, एग्ज़ाम भी उसी आधार पे, एग्ज़ाम का परीक्षा शुल्क जो है उसी एक ही फी से संबंधित यहाँ पे देखने को मिलेगा। मतलब आप यदि दोनों वैकेंसी में से कोई एक वैकेंसी का फिल कर रहे हैं तो उसी पेमेंट से आप दूसरा वैकेंसी जो 08/2022 जो 5 वैकेंसी है उसमें वो भी आप उसी के अंतर्गत पेमेंट करा सकते हैं। ठीक है, मतलब दोनों वैकेंसी के लिए यहाँ पे अलग अलग आपको भुगतान नहीं करने होंगे, एक ही भुगतान में आपको दोनों वैकेंसी यहाँ पे आप फिल कर पाएंगे। ठीक है, अब प्रोसीजर इसका एग्ज़ाम से संबंधित है, तो एग्ज़ाम वो डिडक्ट करेंगे, वो किस तरह आधार पर करेंगे वो आगे जानकारी देते हैं। तो यहाँ तक बात ये कि दोनों वैकेंसी के लिए सिर्फ आपको एक ही पेमेंट करना होगा, एक ही भुगतान करना होगा, वो 100 रुपये का पेमेंट। ठीक है, अब बात कर लें इससे वैकेंसी से संबंधित, तो ये वैकेंसी जो है देखिए यहाँ टोटल 10 पोस्ट पे यहाँ निकाली गई, जो कि पहला पोस्ट है निम्न वर्गीय लिपिक वर्ग जो है इसके लिए जो है टोटल सीट 96 पद निकाले गए हैं। ठीक है, फिर बात करें निम्न वर्गीय लिपिक जो कार्यालय वगैरह से संबंधित है, कंप्यूटर ऑपरेटर से संबंधित है, नगर विकास से संबंधित है, इसमें 256 पोस्ट है, जो बड़ी वैकेंसी यहाँ पे इसमें देखने को मिल रहा है। फिर स्टेनोग्राफर जो है उससे संबंधित यहाँ पे 27 पोस्ट देखने को मिल रहा है। फिर लिपिक अनुसूचित जनजाति सब वैकेंसी के लिए ये अल्पसंख्यक ये अलग अलग सेक्टर में बांट दिया गया है, जो कि उसके लिए 104 पद यहाँ पर कुल देखने को मिल रहा है। ठीक है, और महिला वर्ग का भी यहाँ पे सेक्शन बाई सेक्शन कर दिया गया है, महिला वर्ग का भी अलग से वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। फिर बात कर लेते हैं जो प्रशिक्षण व कौशल विकास से संबंधित जो वैकेंसी है उसमें 144 पद है। इस तरह से सारे ये PDF आप अपने से खुद से पढ़ के देख लेंगे जो वैकेंसी का details है। बाकी इसका पोस्ट प्रेफरेंस से संबंधित हम भी अपडेट इसको नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे कि किस तरह से फॉर्म फिलअप से संबंधित अपडेट कर इसका प्रेफरेंस चूज करेंगे, उससे संबंधित भी अगले वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। और ये PDF जो है आप मेरे Telegram channel Jharkhand IQ Telegram channel से आप जुड़ करके वहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। ये टोटल पद 986 पद है जिसके बारे में अभी हमने चर्चा कर रखा है। अब चलते हैं टायपिंग से संबंधित, क्या है टायपिंग, क्या है इसका सिलेबस से संबंधित। देखिए स्टेनोग्राफर से संबंधित जो यहाँ पे वैकेंसी है वो तो इसका जो योग्यता है, कौशल योग्यता है, उसमें क्या होना चाहिए, आशुलिपि मतलब जो शॉर्ट हैंड कैंडिडेट हैं, सॉरी जो आशुलिपि या हिंदी टंकन वगैरह जो करते हैं उसे 30 शब्द प्रति मिनट, एक मिनट में 30 शब्द आपको टाइप करने होंगे, नॉर्मल टायपिंग जो होता है, कृति दे हो या दे हो। उसके बाद जो है आशु लेखन मतलब जो शॉर्ट हैंड वगैरह करेंगे उन लोग 80 शब्द प्रति मिनट में, मतलब जो नॉर्मल टायपिंग करेंगे उन कैंडिडेट के लिए 30 शब्द करना होगा प्रति मिनट में, और 80 शब्द करना होगा प्रति मिनट में जो शॉर्ट हैंड कैटेगरी के छात्र हैं, शॉर्ट हैंड कैंडिडेट जो अपना प्रैक्टिस करते हैं उनके लिए जो फॉर्म फिल करते हैं।
उससे संबंधित। फिर बात कर लेते हैं यहाँ पे अलग अलग की योग्यता है, ये स्टेनो के लिए था जानकारी। बाकी जो सेकंड नंबर पोस्ट है, दूसरा नंबर पोस्ट से लेकर के 10वां नंबर पोस्ट जो है, ये सारी चीज़ों के लिए हिंदी में आप नॉर्मल टायपिंग 25 शब्द प्रति मिनट करेंगे और इसमें जो शुद्धता होनी चाहिए, जो अशुद्धियाँ होनी चाहिए वो ओनली 2% ही अशुद्धि होनी चाहिए। कहा जाए तो आप 200 वर्ड यदि टाइप कर रहे हैं तो सिर्फ 2 ही वर्ड आपका गलत होने चाहिए, जो कि थोड़ा डिफ़िकल्ट है, आपको मैक्सिमम प्रैक्टिस क्या हो सकता है इसमें, ठीक है। और इसमें जो टोटल वर्ड होंगे वो 200-250 वर्ड आपको टंकन करना है, जिसमें से सिर्फ 2% ही आपको गलत करनी है। आप अपने आप में आप तुलना कर सकते हैं, यदि आप रेगुलर टायपिंग कर रहे हैं तो कितने परसेंट आप गलती कर पा रहे हैं, इसे रेगुलर प्रैक्टिस किया हो सकता है। अब बात कर लेते हैं इसमें योग्यता से संबंधित। तो योग्यता से संबंधित हमने बताया कि ये इंटरमीडिएट का जो बहाली है, इंटरमीडिएट लेवल की बहाली है। बात फिर इसमें ये है कि यहाँ के स्थानीय लोगों, यहाँ के जो स्थानीय आवासीय जातीय से संबंधित है, उसके आधार पे यहाँ पे विशेष भाषा का भी ज्ञान प्राप्ति होना चाहिए। और भी JHARKHAND स्थान जो JHARKHAND राज्य से जो जितने भी संस्थाएं हैं वहाँ से 10th और 12th की शैक्षणिक योग्यता यदि रखते हैं तभी वो कैंडिडेट यहाँ पे फिल कर पाएंगे। और वो सिर्फ आरक्षित वर्ग के कैंडिडेट लोग के लिए यहाँ पे सिर्फ लागू करता है। बाकी आप OBC, ST, SC सब कैंडिडेट के लिए आप दूसरे स्टेट से भी यदि 10th और 12th पास किए हैं तो उसके लिए कोई मेंशन नहीं है। लेकिन जनरल कैटेगरी के छात्र यदि आप 10th और 12th सिर्फ JHARKHAND से ही किए हों तभी आप ये फॉर्म फिल कर पाएंगे, दूसरे कैटेगरी के लिए नहीं, सिर्फ जनरल कैटेगरी के यहाँ पर ये जानकारी हुई। फिर बात कर लेते हैं यहाँ पे देखिए कुछ जो प्रतियोगिता परीक्षा के में मेरिट से संबंधित यहाँ पे कुछ और भी आपको यहाँ पे मेरिट के संबंधित मार्क्स देखने को मिलेगा। जो कुछ पुरस्कार यदि आप अचीव किए हुए हैं खेल के क्षेत्र में, स्पोर्ट कोटा के क्षेत्र में, तब आप यहाँ से उसके लिए भी मेरिट के योग्य होंगे। नेक्स्ट बात कर लेते हैं उम्र सीमा से संबंधित। तो उम्र सीमा से संबंधित देखिए इसका 08/2021 रखा गया। जो ये 3 पद, प्रथम 4 पद जो है, ये प्रथम 4 पद के लिए मिनिमम और मैक्सिमम उम्र सीमा जो रखा गया 2021, 1/8/2021 रखा गया। लेकिन अगले 5 से लेकर के 10 पद तक जो है इसकी एज एलिजिबिलिटी जो रखा गया है 08/2022 रखा गया है, ठीक है। कहा जाइए तो इसका मिनिमम जो एज अर्हता है वो 18 वर्ष रखा गया है और जनरल कैटेगरी के छात्र के लिए 35 वर्ष रखा गया है मैक्सिमम, और OBC 1, OBC 2 पुरुष वर्ग के लोगों के लिए 37 वर्ष और महिला वर्ग के 38 वर्ष यहाँ पे देखने को मिला है। और ST, SC महिला और पुरुष वर्ग के सभी लोगों को यहाँ पे 40 वर्ष यहाँ पे मैक्सिमम एज क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि इसका फीस से संबंधित पता चल गया, जो 100 रुपीज़ आपको देने होंगे। फिर बात कर लेते हैं इसका सिलेबस से संबंधित, सिलेबस क्या है, जो कि कुछ ऑनलाइन वगैरह से संबंधित भी यहाँ पे देखेंगे। आवासीय जाति से संबंधित देख लेते हैं। स्थानीय आवासीय जाति आपका क्या होना चाहिए, 19/7/2019 से पूर्व यदि आप सीओ के स्तर पर निर्गत है तो वो मान्य नहीं होगा। मतलब ये कि 06/2016 के पूर्व किसी भी स्तर के यदि आप किसी भी स्तर पे SDO, DC या CO level के यदि आप आवासीय जाति बनाए हैं तो वो मान्य नहीं होगा। और 19/7/2019 के पूर्व अंचल का बना है तो मान्य नहीं होगा, लेकिन उससे पूर्व DC और SDO का बना है तो मान्य होगा, लेकिन ये डेट के बाद आपका CO का चल सकता है। ठीक है, 19/7/2019 के बाद का CO का चल सकता है, उससे पहले SDO और DC का ही मान्य है। ठीक है, फिर बात कर लेते हैं जाति से संबंधित, तो जाति भी उसी तरह से 25/2/2019 के बाद आपका जो है सो SDO का भी चल सकता है, CO का भी चल सकता है, SDO और DC का भी चल सकता है। ठीक है, फिर अगला बात कर लेते हैं इससे सिलेबस से संबंधित। सिलेबस में क्या यहाँ कुछ देखने को मिला है, जैसे टायपिंग से संबंधित है तो टायपिंग वाले में क्या कुछ खास उससे संबंधित टायपिंग से संबंधित कुछ जानकारियाँ यहाँ पे देखने को मिलेगा, तो उसकी जानकारी हम लोग प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ऑनलाइन जो समय सीमा है, ऑनलाइन समय सीमा का जो डेट रखा गया है वो 20/5/2022 से लेकर के 19/6/2022 तक रखा गया है। और जो फी भी जो भुगतान करना होगा, जो परीक्षा शुल्क भुगतान करनी होगी, वो 22/6/2022 के मध्यरात्रि तक आप जो है पेमेंट कर सकते हैं। फोटो प्रिंट वगैरह आप 25/6/2022 के बाद भी ले सकते हैं। और यदि किसी भी तरह से अशुद्धियां हो जाती है, गलतियां हो जाती है, तो आप 26/6/2022 से लेकर के 30/6/2022 के बीच आप इसे सुधार कर सकते हैं। तो इसका ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा वो 20/5/2022 से लेकर के 19/6/2022 तक, यानी लगभग एक मंथ के आपको समय यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि ये एग्ज़ाम जो सो OMR based होगा या ऑनलाइन होगा। तो ये एग्ज़ाम जो है वो OMR based आपको परीक्षा लिया जाएगा, ऑनलाइन यहाँ पे नहीं रहेगा। ठीक है, OMR based exam रहेगा। साथ ही इसमें नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया भी अपनाई जाएगी, नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा और उसी के आधार पर आपका मेधा सूची जो मेरिट है वो निकाली जाएगी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं परीक्षा जो है एक ही टर्म पे आपका परीक्षा लिया जाएगा, जो एक मुख्य परीक्षा के रूप में यहाँ पे देखने को मिलेगा। और प्रत्येक एक सही प्रश्न पे आपको 3 नंबर दिए जाएंगे और प्रत्येक एक गलत पे आपको 1 नंबर गलत काट लिए जाएंगे। ठीक है, और ये सारे विषय जो एग्जाम होंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न होंगे, जो मुख्य परीक्षा के आधार पे तीन पत्र में ली जाएगा, पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3। तो पेपर 1 में बात कर लेते हैं। पेपर 1 में आपको 120 क्वेश्चन देखने को मिलेगा और इसके लिए आपको समय 2 घंटे का समय दिया जाएगा। इसमें 2 सेक्शन बांट दिया गया है, हिंदी भाषा ज्ञान और अंग्रेजी भाषा ज्ञान। हिंदी भाषा ज्ञान में आपको 60 प्रश्न देखने को मिलेंगे, इंग्लिश लैंग्वेज में भी आपको 60 प्रश्न देखने को मिलेंगे। जो ये सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर रहेगा, आप 30%, 120 का 30% ले आए हैं तो आप उसे उत्तीर्ण हो जाएंगे, तब जाकर के आपका पेपर 2 को कॉपी चेक होती है। और पेपर 2 में जो है वो जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा से संबंधित है, जिसे आप खोरठा, नागपुरी और उर्दू वगैरह, मुंडारी, संथाली, बंगला, ये सब सारे जो भाषाएं आप चूज कर किए हैं उसके आधार पर रहेगा। उसमें आपको 100 प्रश्न दिखेंगे और सारे ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिखेंगे, ठीक है। फिर इसके बारे में भी विशेष हम खोरठा का भी विशेष बात करेंगे और उसके बारे में खोरठा सब्जेक्ट से संबंधित खोरठा का यूट्यूब चैनल जो ये आप Telegram channel से जुड़ेंगे तो वहाँ से हम अपडेट करेंगे कि इसी में ही उसका PDF से संबंधित जितने भी जानकारी है खोरठा से संबंधित विशेष जानकारी हम इसी चैनल पे आपको देंगे। सारे सिलेबस खोरठा से संबंधित सारे सिलेबस आपको इसके माध्यम से इस टेलीग्राम JHARKHAND IQ Telegram के चैनल के माध्यम से आपको PDF send किया जाएगा और JHARKHAND IQ YouTube channel के माध्यम से आपको यहाँ पे गाइडलाइन किया जाएगा, इसका खोरठा से संबंधित गाइडलाइन किया जाएगा। बात कर लेते हैं पेपर 3 से संबंधित। तो पेपर 3 में आपको सामान्य ज्ञान से संबंधित यहाँ पे देखने को मिलेगा प्रश्न, जो 120 प्रश्न रहेंगे। इसके लिए भी आपको 2 घंटे यहाँ पे समय दिया जाएगा, जिसमें सामान्य अध्ययन जो Indian GS, Indian current affair से संबंधित रहेगा, साइंस से संबंधित रहेगा, उसमें आपको 30 प्रश्न यहाँ पे देखने को मिलेगा और झारखंड से संबंधित यहाँ पे 40 प्रश्न देखने को मिलेगा। फिर बात कर लेते हैं कंप्यूटर ज्ञान और कंप्यूटर पर हिंदी टंकन। ये देखिए, कंप्यूटर का विशेष जो फंडामेंटल ज्ञान है इससे आपको होने चाहिए और हिंदी टंकन से संबंधित, जैसा कि पंचायत सचिव में भी टंकन से संबंधित वहाँ पे जानकारी जीएस जो से पूछा गया था, तो यहाँ पे दो तरह का पूछा जाएगा, कंप्यूटर के नॉर्मल ज्ञान जो फंडामेंटल ज्ञान होती है उससे संबंधित और यहाँ टंकन से संबंधित कौन से की को किस टाइप से क्या टाइप करने पे क्या वर्ड निकल के आती है, तो उससे संबंधित यहाँ पे आपको टोटल 50 क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिले, जो कि बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पे नंबर है और ये मेन प्लस पॉइंट ये रह जाएगा कंप्यूटर से संबंधित। अब बात कर लेते हैं जो मुख्य परीक्षा का जो सेक्शन बाय सेक्शन बांटा गया। तो पेपर 1 में जैसा कि आपको पता है कि 60 नंबर प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें से 20 जो है अनुच्छेद रहेंगे और 40 ग्रामर रहेगा। उसी तरह से हिंदी में भी 20 अनुच्छेद रहेगा, जो पैसेज रहता है, और 40 जो सो क्या रहेगा उसे इंग्लिश ग्रामर से संबंधित रहेगा। फिर बात कर लेते हैं क्षेत्रीय लैंग्वेज में, जो देख लीजिएगा आप अपने अपने क्षेत्रीय लैंग्वेज क्या चूज करते हैं उसके आधार पर। तो हम बात करते हैं खोरठा से संबंधित।
तो खोरठा से संबंधित जो यहाँ पे सिलेबस देखने को मिला है बहुत ही शॉर्ट सिलेबस है, जैसा कि आपने सीजीएल वाला में भी वैकेंसी में भी आप इस सारे को कुछ चीज़ों को आप पढ़ पाए हैं, ठीक है। जो सीजीएल वाले कुछ सिलेबस में पढ़े हैं उसी चीज़ को यहाँ भी आपको देखने को मिलेगा। देखिए गद्य भाग और पद भाग दो चीज़ें यहाँ पे पूछी जाएगी। जो गद्य भाग से संबंधित खोरठा प्रकाशन जो गद्य और पद संग्रह है उससे संबंधित ये बुक यहाँ पे देखने को मिलेगा। खोरठा निबंध जिसे आप सीजीएल में भी आप पढ़ रहे हैं, डाह नाटक, फरिश डहर, ये सारे बुक उपलब्ध हैं और इसके सारे जो है सो क्लासेस हम इस चैनल के माध्यम से आपको अब तक अपडेट करेंगे। फिर पद साहित्य में संबंधित भी एक पतिया डोगल में हुआ है, सौंध माटी जिसे आप सीजीएल में भी पढ़ रहे हैं, ये अपडेट यहाँ पे देखने को मिलेगा। कविता वाले जो दो बुक्स हैं यहाँ पे डिडंग डुआनी और तातल और हेमाल, ये जो बुक हैं ये भी आपको पढ़ने को मिलेगा। इसमें सिर्फ कविता वाले भाग को पढ़ना है, ठीक है। दूसरा बात करें खोरठा व्याकरण, खोरठा व्याकरण जो AK Jha का खोरठा व्याकरण है उससे संबंधित आपको ज्ञान प्राप्त करनी है। और समसामयिक विषय पर जो निबंध है वो एक निबंध नॉर्मल निबंध जो है उससे संबंधित यहाँ पे आपको ज्ञान प्राप्ति होनी चाहिए, ठीक है। अब फिर जो विशेष बात ये है कि सिलेबस से संबंधित, तो देखिए समान अध्ययन से संबंधित यहाँ पे है जो कि 30 नंबर यहाँ से आपको देखने को मिलेगा। बाकी JHARKHAND से संबंधित जो विशेष ज्ञान है यहाँ से आपको 40 प्रश्न यहाँ पे देखने को मिलेगा। फिर कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित जो टोटल 50 प्रश्न यहाँ पे देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं टंकन से संबंधित, टंकन की क्या अर्हता है। तो देखिए जो टंकन जांच होगी उसके संबंधित वो कृति देव फ्रंट, कृति देव 01010 फ्रंट से आपका जो है टायपिंग दिया जाएगा, जिसमें से 25 शब्द आपको प्रति मिनट में टाइप करनी है, ठीक है। 25 शब्द प्रति मिनट में टाइप करनी है और इस तरह से टोटल टायपिंग जो होगा वो 250 शब्द का होगा, जिसमें से आपकी गलतियां 2% गलतियां एक्सेप्ट की जाएगी। इससे ज़्यादा यदि होता है तो आप वहां से रिजेक्ट कर जाते हैं, आपका वहां से सिलेक्शन नहीं हो पाता है। दूसरा जो आशुलेखन है, जैसे शॉर्ट हैंड है वो होता है, उससे संबंधित ज्ञान यहाँ पे देखें तो जो नॉर्मल हिंदी टायपिंग करेंगे उनके लिए यहाँ पे 30 प्रश्न देखने को मिलेगा और जो आशुलेखन शॉर्ट हैंड है उनके लिए यहाँ पे 80 शब्द यहाँ पे टायपिंग आपको करनी होगी प्रति मिनट से संबंधित, ठीक है। फिर इससे बात कर लेते हैं जो एग्ज़ाम होंगे, एग्ज़ाम के बाद आप रिजल्ट दिया जाएगा, वो प्रथम चरण का जो मुख्य एग्ज़ाम लिया जाएगा वो सिर्फ टोटल वैकेंसी का 3 गुना, मतलब 986 प्लस 5 का 3 गुना आप करेंगे, उस तरह से आप पीटी में आप क्वालिफाई करते हैं। उसके बाद आपको टायपिंग के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। इस तरह से फिर मेधा सूची जारी किया जाएगा और इसमें जो आवासीय जाति हमने यहाँ पर सारा अपडेट कर दिया, आवासीय जाति से संबंधित, फॉर्म फिल के संबंधित और फॉर्म कैसे फिल करेंगे, क्या इसकी पोस्ट प्रेफरेंस होगी, इसे हम अगले वीडियो में हम जब इसका ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा तब हम इसका पोस्ट प्रेफरेंस से संबंधित भी विशेष जानकारी हम यहाँ पे दे पाएंगे। और सबसे पहली बात ये कि यहाँ पे ये समझने न करें, कोशिश करें कि ये पंचायत सचिव की वैकेंसी सचिव की वैकेंसी से ये हट करके ये वैकेंसी है। तो उम्मीद है कि विशेष जानकारी यहाँ आपको संबंधित जानकारी मिल गया होगा कि टायपिंग में किस तरह की फंड का यूज होगा, क्या दोनों वैकेंसी के लिए अलग अलग भुगतान करने होंगे, ये सारे प्रकार की जानकारी आप इस वीडियो में प्राप्त कर पाए होंगे। और उम्मीद है कि आप इस वीडियो को बहुत सारे पसंद करेंगे, लाइक करेंगे और दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे। धन्यवाद।